तो numerical की कड़ी में हम आगे बढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर ग्यारह यानी ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स के चैप्टर नंबर ग्यारह के हम numerical कंप्लीट कर रहे हैं। दो numerical इसके कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम इसकी exercise ग्यारह पॉइंट तीन को कंप्लीट करेंगे, यानी क्वेश्चन नंबर तीन को कंप्लीट करेंगे आज की क्लास में। तो हम यहां पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड को। देखते हैं इसके अनुसार एक विशिष्ट प्रयोग में प्रकाश विद्युत प्रभाव की अंतक वोल्टता, अंतक वोल्टता का मतलब स्टॉपिंग पोटेंशियल यानी निरोधी विभव, और वो हमें दिया गया है वन पॉइंट फाइव वोल्ट। तो जो वैल्यू हमारे पास में अवेलेबल है उसे हम लिख लेते हैं यहां पर, जिससे हमें पता चल जाए कि हमारे पास कौन कौन से मान अवेलेबल हैं। अंतक वोल्टता हमारे पास में है जिसे हम दर्शा देते हैं we note से, और वैल्यू हमारे पास में है वन पॉइंट फाइव वोल्ट। आगे बढ़ते हैं, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम गतिज ऊर्जा कितनी होगी? तो निरोधी विभव और गतिज ऊर्जा में तो हम संबंध जानते हैं के मैक्सिमम बराबर ई we note. तो सीधा ही फॉर्मूला लग रहे हैं, ज्यादा हार्ड नहीं है। तो यहां पर पूछा गया है के मैक्सिमम, और निरोधी विभव जो है वो रियल में अधिकतम गतिज ऊर्जा का ही क्या होता है, मापक होता है। तो कंप्लीट कर लेते हैं अब इसको। तो चौकी के मैक्सिमम बराबर होता है ई we note. दोनों वैल्यू हमारे पास में अवेलेबल हैं। तो ई का मान हम जानते हैं, एक इलेक्ट्रॉन का आवेश one point six into ten raise to power minus nineteen, यहां पर we note का मान है वन पॉइंट फाइव। ये हमारे पास कंप्लीट एनर्जी आ जाती है किसमें, जूल में। तो वन पॉइंट सिक्स को मल्टीप्लाई कर लीजिए आप वन पॉइंट फाइव से, ये जूल में मैक्सिमम गतिज ऊर्जा आ जाती है। लेकिन हम यहां पर जो एनर्जी लेते हैं या इनकी जो एनर्जी होती है वो जूल में नहीं होती है, बल्कि किसमें मापते हैं एक तरह से इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो कंप्लीट कर लेते हैं के मैक्सिमम का मान इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में अगर हम कंप्लीट करेंगे तो one point six into ten raise to power minus nineteen का दे देंगे भाग, तब हमारे पास जो वैल्यू आएगी यानी one point six into ten raise to power minus nineteen, ये इसकी वैल्यू है जूल में। इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कंप्लीट करेंगे तो one point six into ten raise to power minus nineteen का भाग देंगे तो वैल्यू हमारे पास में आ जाएगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। ये वैल्यू इस वैल्यू को डिवाइड कर देगी तो फाइनली हमारे पास के मैक्सिमम जो होगा वो वन पॉइंट फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा। तो रियल में तो हम यही कह रहे हैं कि निरोधी विभव जो है वो रियल में किसका मापक है, मैक्सिमम गतिज ऊर्जा का, यानी निरोधी विभव रियल में गतिज ऊर्जा के ही क्या है, बराबर है। वैल्यू देख लीजिए, के मैक्सिमम बराबर वन पॉइंट फाइव, ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में रहेगा और निरोधी विभव किस में रहेगा, वोल्ट में रहेगा। तो कंप्लीट हो जाता है आपके क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो नोट कर लीजिए आप इसको यहां तक। नेक्स्ट भाग में हम कंप्लीट करेंगे इसका question number four. Question number four आपको मिल सके, उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ सके, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नोट कर लीजिए आप इसको यहां तक और नेक्स्ट भाग में देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। तब तक के लिए धन्यवाद।